नमस्कार, NAGPUR हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा संसद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पेश किया गया बजट देश में आधुनिक बुनियादी ढांचे के विकास के लिए एक उत्प्रेरक है। यह बजट हमारे देश के 130 करोड़ भारतीयों के जीवन को और अधिक बेहतर बना देगा। हमारे देश के विकास के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास बेहद जरूरी है। वही हाईवे, रेलवे, बिजली, स्वास्थ्य, शिक्षा और कृषि से जुड़े अहम इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश काफ़ी मददगार साबित होगा। गडकरी ने कहा कि 2022-23 में सड़क परिवहन मास्टर प्लान को अंतिम रूप देने, शहरी क्षेत्रों में सार्वजनिक परिवहन के परिवर्तन में तेजी लाने के साथ शून्य ईंधन नीति निर्णय शहरी क्षेत्र को विशेष प्रोत्साहन देंगे। गडकरी ने कहा कि किसानों, महिलाओं और युवाओं पर ज़्यादा ध्यान देने वाले इस बजट में पीएम गति शक्ति योजना के जरिए विकास पर ज़्यादा जोर दिया गया है। सरकार की नीतियां पूरे देश में प्राकृतिक कृषि को बढ़ावा देंगी। साथ ही योजनाओं को पीपीपी मॉडल के तहत लाया जाएगा। इसलिए डिजिटल और आधुनिक तकनीक किसानों तक पहुंचेंगी और इससे किसानों को फायदा होगा, गडकरी ने उम्मीद जताते हुए कहा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा मंगलवार को संसद में प्रस्तुत किया गया केंद्रीय बजट एक व्यापक और प्रगतिशील बजट दस्तावेज है, जो संरचित तरीके से प्रत्येक क्षेत्र के विकास को सुनिश्चित करता है। वहीं व्यापार एवं लघु उद्योग के चरणबद्ध विकास, स्वास्थ्य क्षेत्र और सेवाओं में मजबूत विकास के पैरामीटर को रेखांकित करता है। कुल मिलाकर और हर दृष्टिकोण का विश्लेषण करने के बाद हम इस बजट को एक संपूर्ण विकासशील बजट कह सकते हैं। पाँच लाख करोड़ रुपए के साथ ईसीजीएल योजना के विस्तार, पीएलआई योजना को विभिन्न क्षेत्रों से जोड़ने सहित कई नई घोषणाओं से न केवल छोटी विनिर्माण इकाइयों को लाभ होगा, बल्कि व्यापारिक क्षेत्र का भी लाभ होगा, क्योंकि विनिर्माण सामान और उपभोग योग्य आय में वृद्धि से अर्थव्यवस्था को लाभ पहुंचेगा और व्यापार क्षेत्र में वित्तीय तरलता बढ़ने की बड़ी संभावनाएं मौजूद रहेंगी। ये कहते हुए Confederation of All India Traders CAT के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया एवं राष्ट्रीय महासचिव प्रवीण खंडेलवाल ने एक संयुक्त बयान में कहा कि वर्तमान में विपरीत हालातों के बीच बजट के जरिए देश की अर्थव्यवस्था को स्थिर रखने और विभिन्न क्षेत्रों में बेहतरी लाने का प्रयास वित्त मंत्रालय द्वारा किया गया है। पूर्व सांसद अजय संचेती ने कहा कि बजट में पाँच लाख करोड़ का इंफ्रास्ट्रक्चर की व्यवस्था किए जाने से यह देश का कायाकल्प करने वाला बजट प्रतीत होता है। किसानों का अधिकाधिक माल एमएसपी से खरीदने की तैयारी और अंतिम व्यक्ति को लाभ पहुंचाने की कोशिश सही मायने में एक प्रशंसनीय कदम है।
पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद ने कहा कि केंद्रीय बजट में देश के वेतन भोगी और मध्यम वर्ग के लिए कोई राहत उपायों की घोषणा नहीं करके उनके साथ विश्वासघात किया गया है। आम आदमी को उम्मीद थी कि बजट 2022 व्यक्तिगत आयकर श्रेणी में आयकर स्लैब में बदलाव लाएगा। कोई मानक कटौती नहीं की गई है क्योंकि यह व्यापक रूप से उच्च मुद्रास्फीति के स्तर और मध्यम वर्ग पर महामारी के प्रभाव को देखते हुए अपेक्षित था। अहमद ने कहा कि वित्त मंत्री की बात सुनने के बाद ऐसा लगता है कि अच्छे दिन उस आम आदमी के लिए बहुत दूर है जिसने नरेंद्र मोदी पर भरोसा किया था और अब खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहा है। बेरोजगारी और महंगाई की मार झेल रहे आम लोगों के लिए बजट में कुछ भी नहीं है। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव एवं व्यापार उद्योग सेल के मुखिया अतुल कोटेचा ने बजट पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए मोदी सरकार की अर्थनीति को अर्थनीति बताया है। इससे देश की अर्थव्यवस्था तबाह हो गई है। जनता के लिए यह बजट हानिकारक है। वित्त मंत्री ने बजट में वेतन भोगी और मध्यम वर्ग को पूरी तरह निराश किया है। आम गरीब लोगों के लिए बजट में कुछ भी नहीं है। कोविड 19 महामारी में बर्बाद होने वाले छोटे कारोबारियों के लिए इसमें कुछ भी नहीं है। कोटेचा ने कहा कि कोविड 19 महामारी और महंगाई के इस दौर में हर वर्ग बजट में राहत की उम्मीद कर रहा था, लेकिन सबको निराशा ही हाथ लगी है। इस बजट में बड़ी बड़ी बातें हैं, लेकिन हकीकत में कुछ भी नहीं है। ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के सचिव आशीष दुआ ने कहा कि निराश होता नौकरी पेशा मध्यम वर्ग, गरीब, किसान, युवा, रोजगार सृजन करने वाले लघु एवं छोटे उद्योग धंधों के उद्यमी आदि सभी वर्गों को मोदी सरकार के इस आठवें बजट के बाद विश्वास हो गया है कि इनके शासनकाल में किसी का विकास नहीं हो पाएगा। भारत सरकार का बजट बिगाड़ने वाली मोदी सरकार ने साल दर साल घर का बजट बिगाड़ा ही है, सवारा नहीं। सभी वर्गों के लिए इस दुखद बजट में कारपोरेट टैक्स में रियायत के अलावा कुछ नहीं है। कुल मिलाकर आज भाजपा ने इस 2022 के बजट के माध्यम से अर्थव्यवस्था की नासमझी का एक और अध्याय लिख दिया है। World Constitution and Parliament Association USA के सदस्य शरद बागड़ी ने कहा कि यह केंद्रीय आम बजट अत्यंत संतुलित, विकासोन्मुखी व भविष्य में भारत को नए आयाम पर पहुंचाने वाला बजट है। बजट में कोई भी नए टैक्स का बोझ जनता पर नहीं डाला गया है। हाईवे विस्तार, ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देना, स्टार्टअप को प्रोत्साहित करना अच्छा निर्णय है। खेतों को डिजिटल उपकरणों से जोड़ना, न्यू जनरेशन कंपनियों को प्रोत्साहित करना नए भारत का निर्माण करेगा। रेलवे में पीपीपी मॉडल का विकास, गतिशक्ति टर्मिनल, अतिरिक्त कर्ज, वंदे भारत ट्रेन आदि बहुत सकारात्मक कदम है जो भारत को एक नया आयाम देने का काम करेंगे। विप्र फाउंडेशन की उपाध्यक्षा रितु आनंद शर्मा ने कहा कि संसद में पहली बार डिजिटल बजट प्रस्तुत करते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने डिजिटल अर्थव्यवस्था और डिजिटल पेमेंट को बढ़ाने पर जोर देते हुए बहुत सारी सौगातें दी है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 80 लाख जरूरतमंद लोगों को घर मुहैया कराने और हर घर में नल पहुंचाने की योजना के तहत लगभग तीन करोड़ घरों में नल पहुंचाने की बात भी बजट में कही गई है, जो निस्संदेह एक स्वागत योग्य कदम है।
मोबाइल फ़ोन चार्जर और चमड़े की वस्तुएं सस्ते होने से युवा वर्ग तो बहुत खुश होगा ही, वहीं महिलाएं इमिटेशन ज्वेलरी महंगी होने से थोड़ी नाखुश हो सकती है, क्योंकि सोना इतना महंगा हो गया है कि हर महिला आजकल इमिटेशन ज्वेलरी का ही उपयोग ज़्यादा करती है। कारपोरेट टैक्स घटाने के साथ साथ अगर आम आदमी को भी इनकम टैक्स में कुछ हद तक छूट दी जाती तो खुशियां दुगनी हो सकती थी। जिला परिषद में राष्ट्रवादी कांग्रेस के गटनेता दिनेश रमेश चंद्र बंग ने कहा कि केंद्रीय बजट में श्रमिकों और किसानों के लिए कोई ठोस उपाय नहीं है। यह बजट केवल एक आंकड़ों का खेल है जिससे आम जनता को हाथ में कुछ नहीं मिलेगा। जहां बड़े कारपोरेट कारोबारियों को टैक्स में छूट दी गई, वहीं छोटे कारोबारियों को बजट से कुछ नहीं मिला। कुल मिलाकर यह बजट बेहद निराशाजनक है। ऐसा कहना पड़ेगा कि सरकार आपा खो चुकी है। विधायक प्रवीण दटके ने कहा कि केंद्रीय बजट के प्रावधानों से पिछले वर्ष की तुलना में पूंजीगत व्यय में 35% वृद्धि के लक्ष्य से निश्चित रूप से महत्वपूर्ण वृद्धि होगी। मेक इन इंडिया में 60 लाख नए रोजगार सृजित होंगे और आत्मनिर्भरता के तहत 16 लाख नए रोजगार सृजित होंगे। पीएम आवास योजना के तहत 80 लाख नए घर बनाने की मंशा और पच्चीस हजार किलोमीटर नई राष्ट्रीय सड़कों के निर्माण के उद्देश्य से भी बहुत सारे रोजगार पैदा होंगे। आने वाले दिनों में कारपोरेट टैक्स ब्रैकेट बढ़ाना बहुत सकारात्मक कदम है। व्यवसाय के लिए अनुकूल वातावरण प्रदान करने की भावना इस बजट में परिलक्षित होती है। राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए बढ़ी हुई एनपीएस सीमा बहुत सराहनीय निर्णय है, जो उनकी सामाजिक सुरक्षा को और मजबूत करेगी। यह निस्संदेह एक स्वागत योग्य कदम है।
केंद्रीय बजट पर प्रतिक्रिया देते हुए विधायक कृष्णा खोपड़े ने कहा कि लाखों नौकरियां, महिला सशक्तिकरण के लिए नई योजनाएं, लाख नए मकान, दिव्यांग के माता-पिता को टैक्स में छूट, स्वच्छ जल के लिए प्रावधान, किसानों के लिए महत्वपूर्ण योजनाएं, आधुनिक खेती तथा डिजिटल करेंसी की घोषणा से नए भारत का सृजन होगा। कुल मिलाकर ये बजट न्यू इंडिया का आगाज करने वाला तथा महिलाओं एवं युवाओं को समर्पित बजट है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने एक व्यापक बजट का अनावरण किया है जो समाज के अंतिम व्यक्ति को न्याय दिलाएगा, जिससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा परिकल्पित आधुनिक भारत के सपने को साकार किया जा सकेगा। ये एक ऐसा बजट है जो देश में दलितों, शोषितों, पीड़ितों और पिछड़े वर्गों को ध्यान में रखते हुए कृषि, उद्योग, शिक्षा, रोजगार, प्रौद्योगिकी, अनुसंधान, स्टार्टअप जैसे सभी क्षेत्रों का विकास करता है। कोसिया के विदर्भ अध्यक्ष सीए जुल्फे शाह ने कहा कि बजट 2022 देश के विकास को गति देने वाला बजट साबित हो सकता है। एमएसएमई के लिए कोरोना में लाई गई इमरजेंसी क्रेडिट लाइन में अतिरिक्त पचास हजार करोड़ रुपए का आवंटन कर उसे मार्च 2023 तक विस्तार करने की घोषणा से अच्छा समर्थन मिलेगा।
सभी सेक्टर्स के लिए सकारात्मक घोषणाएं करते हुए वित्त मंत्री ने कैपेक्स पर भरपूर जोर देते हुए 35 प्रतिशत की बढ़ोतरी करवाई, जिससे गतिशील विकास एवं निवेश होगा। स्टार्टअप्स एवं एग्रो स्टार्टअप्स के लिए भी फंडिंग को बढ़ावा देने से इस क्षेत्रों को पर्याप्त प्रोत्साहन मिलेगा। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से सरचार्ज को घटाकर 15 प्रतिशत के अधिकतम कैपिंग से करदाताओं को राहत मिलेगी। स्पेशल इकोनॉमिक जोन के लिए भी नई पॉलिसी का ऐलान किया गया है एवं एक्सपोर्ट्स के क्षेत्र में भी स्वागत योग्य कदम उठाए गए हैं, जिससे बड़े अंतर्राष्ट्रीय निवेशक भारत में निवेश करने के लिए उत्सुकता से आगे आएंगे। Green brands, digital currency, venture capital funding के लिए निर्णय लिए गए हैं जो काफी सकारात्मक साबित हो सकते हैं। आयकर में दो साल के अंदर अपडेटेड रिटर्न्स के प्रावधान से करदाताओं को अवसर मिलेगा और नोटिस कम होगी। हालांकि हाउसिंग लोन के ब्याज की आयकर में कटौती की सीमा दो लाख से नहीं बढ़ाने के निर्णय पर नागरिकों में थोड़ी निराशा जरूर है। कैमेट के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर दीपेन अग्रवाल ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत के निर्माण के लिए विश्वास आधारित शासन पर जोर देने वाला ये एक भविष्योन्मुखी बजट है। ये बजट समावेशी और प्रगतिशील है। करदाताओं, उद्यमियों और निवेशकों में विश्वास और सकारात्मकता है। शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा के डिजिटलीकरण पर जोर एक सराहनीय और उचित कदम है, क्योंकि वैश्विक कोरोना वायरस महामारी ने शैक्षणिक संस्थानों को बंद करने के लिए मजबूर किया, जिससे विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में छात्रों का भारी नुकसान हुआ है। मध्यम वर्ग के लोग निराश हैं क्योंकि आयकर छूट की सीमा पांच लाख और उससे अधिक होने की उम्मीद थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। व्यापारी निराश है क्योंकि ये उम्मीद की जा रही थी कि एफएम कंपनियों, पार्टनरशिप और प्रोपराइटरशिप फर्मों को एक ही टैक्स स्लैब में रखा जाएगा। बजट महत्वाकांक्षी जरूर है, लेकिन फिर भी 9.5 प्रतिशत की प्रस्तावित विकास दर को बनाए रखना एक बहुत बड़ी चुनौती साबित होगी। मैं बजट को 10 में से 7 अंक दूंगा। पूर्व भाजपा विधायक गिरीश व्यास ने कहा कि भारत की स्वाधीनता के पचहत्तरवें वर्ष में आगामी 25 वर्षों के साथ का विकास प्रारूप केंद्रीय बजट में क्रमशः प्रस्तुत किया गया है। इस कारण इसे दूरदृष्टिपूर्ण बजट कहा जा सकता है। गरीबों के लिए घरकुल योजनाओं में 80 लाख घर दिए गए हैं, जो वर्ष 2023 तक गरीबों के विकास की दिशा में एक ठोस कदम साबित होगा। भाजपा महाराष्ट्र अल्पसंख्यक मोर्चा के पूर्व मंत्री मोहसिन जफर खान के पहल से तथा केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी की ओर से अजमेर शरीफ दरगाह में चादर मुबारक पेश किया जाएगा। गडकरी ने कोविड 19 महामारी के समय लोगों से आह्वान किया है कि वे अपना और अपने परिजनों का विशेष ध्यान रखें और उन्होंने सभी देशवासियों को ख्वाजा गरीब नवाज सरकार के उर्स की शुभकामनाएं भी दी। हर साल की तरह गडकरी की ओर से इस वर्ष भी चादर मुबारक भेजी जा रही है। इस बारे में भाजपा महाराष्ट्र अल्पसंख्यक मोर्चा द्वारा बुलाई गई बैठक में हाजी अशफाक पटेल, पूर्व नगर सेवक और कव्वाल सईद फरीद निजामी, इजहार अहमद, जाकिर पठान, शाहबाज खान, इशरत खान तथा अन्य कार्यकर्ता एवं पदाधिकारीगण उपस्थित थे। गडकरी ने सबकी बेहतर सेहत और देश में शांति और सद्भावना कायम रखने के लिए दुआ मांगी और उसके अवसर पर सभी देशवासियों को शुभकामनाएं दी।
कोरोना वायरस का नया वेरिएंट विनाशकारी नहीं है, कोरोना का असर खत्म हो गया है। नागरिकों को इस तरह के भ्रम में नहीं रहना चाहिए, खासकर गैर टीकाकृत नागरिकों को ऐसी अफवाहों में विश्वास नहीं करना चाहिए। पिछले एक महीने में कोरोना से मरने वाले मरीजों की संख्या 135 रही है, इसलिए कोरोना महामारी से बचाव का एकमात्र उपाय टीकाकरण है और नागरिकों को दूसरा डोज जल्द ही पूरा कर लेना चाहिए। इस आशय के विचार जिलाधिकारी विमला आर ने जिलाधिकारी कार्यालय में बुलाए गए एक समीक्षा बैठक के दौरान व्यक्त किए। ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में टीकाकरण के दर को और अधिक बढ़ाने की आवश्यकता है। सिस्टम के माध्यम से नागरिकों को लगातार फोन किया जा रहा है और वैक्सीन लेने के लिए कहा जा रहा है। विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से नागरिकों से वैक्सीन लेने का आग्रह किया जा रहा है। साथ ही अफवाहों में विश्वास न करने का आह्वान भी किया जा रहा है। हालांकि कई जगहों पर नागरिक अब भी कोरोना के खतरे को गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। ये लापरवाही बहुत ही खतरनाक साबित हो सकती है। कोरोना से बचने का एकमात्र उपाय टीकाकरण ही है। इसके लिए नागरिकों को प्रशासन के साथ आगे आकर अपने आसपास के प्रत्येक नागरिकों को टीकाकरण के लिए प्रेरित करना चाहिए। जिलाधिकारी आर विमला ने मंगलवार को आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपील करते हुए कहा। महाराष्ट्र राष्ट्रभाषा सभा शंकरनगर में साप्ताहिक कार्यक्रम मेरी कहानी में मीरा रायकवार ने अध्यक्षता करते हुए कहा कि आज की सभी कहानियां समसामयिक विषयों को लेकर प्रस्तुत हुई। कहानियों में ये बदलाव दरअसल बेहद जरूरी है। पारसनाथ शर्मा ने पौराणिक पात्र नारद को लेकर मनुष्य के देह व आत्मा के भेद को समझाया। वहीं कृष्ण कुमार द्विवेदी ने हिंदुस्तानी मैयत का सामान के अंतर्गत कौमी एकता और अखंडता संप्रभुता को लेकर लघु कथा प्रस्तुत की। लेखिका माधुरी मिश्रा मधु ने बदलाव अच्छा है, कहानी में मेरे प्यार से बने शादी के रिश्ते में सास के साथ बदलते सार्थक रिश्ते तथा अपने फर्ज की जागरूकता को प्रेषित कर वाहवाही लूटी। डॉक्टर शशिवर्धन शर्मा ने पंखुरी पात्र के माध्यम से महिलाओं द्वारा जीवन साथी के चयन के बारे में अपने लेख पर प्रकाश डाला और अपनी अन्य कहानी उत्तर मिल गया के बारे में भी जागरूक किया। डॉक्टर प्रभा मेहता ने कोरोना के प्रकोप में आई कमी के बाद बदलते सामाजिक रिश्तों की प्रस्तुति सामाजिक प्राणी के माध्यम से बताया कि सन्नाटा अंधेरे से प्रकाश के मार्ग की ओर इंसान को अग्रसर करता है। मीरा रायकवार ने तुम माँ हो लघु कथा में महामारी में मारे गए अभिभावकों के बच्चों के संघर्षों पर प्रकाश डाला और समाज को ऐसे बच्चों को अपनाने की जरूरत को दर्शाया। परम पूज्य संत शिरोमणि आचार्य विद्यासागर महामुनि राज के परम शिष्य परम पूज्य मुनिश्री पायसागर महाराज का पदविहार परिवार पूरा मंदिर NAGPUR से रामटेक जैन मंदिर की ओर 30 जनवरी रविवार दोपहर दो बजे हुआ। सुमतलल्ला जैन ने बताया कि जैन मंदिर कामठी दर्शन करने के पश्चात रात को कन्हान में उन्होंने विश्राम किया। सोमवार को मुनिश्री की आहारचर्या नीमखेड़ा में हुई। मुनिश्री के पदविहार के दौरान संतोष बैसाखिया, पंकज जैन, जीतू जैन, आशीष जैन, संदीप जैन, अरविंद जैन, सनत जैन, सुंदर मोदी एवं जैन सेवा संघ तुलसी नगर के महिला पुरुष श्रद्धालु उपस्थित थे।
इसी प्रकार आचार्य अनेकांत सागर जी महाराज, परम पूज्य मुनि प्रज्ञा सागर महाराज, आर्य का गरनाने प्रमुख ज्ञानमती माताजी एवं ससंघ का सुमत लल्ला जैन, संगठन मंत्री डॉक्टर चंद्रनाथ भागवतकर, किशोर कहाते, कमल अजमेरा आदि ने दर्शन कर उनसे आशीर्वाद प्राप्त किया। साथ ही श्रीफल चढ़ाया और अपने अपने परिसर में आने के लिए निवेदन किया। भारतवर्षीय श्री दिगंबर जैन महासभा वर्षों से मंदिरों के जीर्णोद्धार, साधु संतों समाज के विकास कार्यों में सक्रिय रूप से कार्य कर रही है। हाल ही में त्रिलोक तीर्थधाम बड़ा गांव में महासभा के चुनाव संपन्न हुए, जिसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष गजराज जैन गंगवाल, महामंत्री प्रकाश बड़जात्या और कोषाध्यक्ष पद पर डोंगरमल निर्वाचित हुए। NAGPUR महानगर पालिका की ओर से मंगलवार को छह प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की गई और नब्बे हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। उपद्रव खोजी दल ने धरमपेठ जोन के अंतर्गत माउंट रोड सदर में स्थित एक बार के खिलाफ सड़क में कचरा डालने के लिए कार्रवाई की और बार प्रशासन से बीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह धंतोली जोन के अंतर्गत मनीष नगर में अमृत लॉन के खिलाफ कार्रवाई की गई। कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी वसूल किया गया। इसी तरह आशीनगर जोन के अंतर्गत ऑटोमोटिव चौक कामठी रोड में श्री पंजाब लॉन के खिलाफ शादी समारोह के दौरान नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। मनपायुक्त राधाकृष्णन बी के मार्गदर्शन में और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के निर्देशानुसार ये तमाम कार्रवाई की गई।
तो NAGPUR हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।